Hello friends, good morning, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड जागृति और आज का ब्लॉग मेरा स्टार्ट होता है सुबह के पौने छः बजे से छः बजने ही वाले हैं और चलते हैं अपने कामों के साथ। तो फ़िलहाल आज मैं आप लोग के साथ अपना रूटीन शेयर करने वाली हूँ कि दिन भर में मैं कैसे और कब खाली होती हूँ। तो फ़िलहाल बच्चों का है आज स्कूल फर्स्ट डे, तो अपना जग गई हूँ। फ़िलहाल सोची थी आज जगूँगी चार बजे तीन बजे पढ़ाई के लिए, तो रात में सोई बारह एक बजे करीब अपना PYQ लगाने के बाद, इसलिए सुबह नींद नहीं खुली, लेट खुला। तो फ़िलहाल आप लोग के बहुत सारे सवाल थे कि मेरे कितने स्कोर बन रहे हैं, तो वो मैं बताऊँगी कितने बन रहे हैं और आगे क्या होने वाला है, सब कुछ बताऊँगी। तो फ़िलहाल अपना रूटीन शेयर करती हूँ, तो वीडियो देखते रहिए। तो इधर मैं चल दी हूँ अपना खाना पीना बनाने, जो टिफ़िन बच्चों के लिए। तो बच्चों का डिमांड है, जब भी फर्स्ट डे स्कूल खुलता है या फिर बच्चों को होता है कि मम्मा ये बना दो, मम्मा ये बना दो, मतलब उन सब का डिमांड रहता है। जब भी स्कूल खुले तो भाई बच्चों से प्यार से पूछ लो क्या चाहिए, तो बच्चे खुश होकर जाते हैं, तो बहुत अच्छा लगता है। तो फिलहाल मेरी बेटी को चाहिए था पनीर का सब्जी और बेटे को भी, तो फिलहाल मैं वही बना रही हूँ जो जल्दी जल्दी काट पीट के बना दी। और फिलहाल ग्रेवी वाला हल्का सूखा ही बनाऊँगी ताकि टिफ़िन में बच्चे ले जा सके। वैसे भी मसाला ले नहीं जाते हैं, वल्ली पनीर ही बीन के ले जाते हैं, तो मैं वही देती हूँ सूखा सूखा। तो बस मैं वही बना रही हूँ पनीर की सब्ज़ी और पराठे। तो फिलहाल बच्चों का हो जाएगा टिफ़िन और बाकी मैं अपने खाने के लिए या फिर दोपहर के लिए पराठे रोटी बाद में बनाऊँगी। सब्जी तो एक ही बार बना लेती हूँ। जो अब फिलहाल रूटीन सेट करने की कोशिश कर रही हूँ, अभी स्कूल खुल गया तो यही रहेगा मेरा टाइम, जो आप लोग के साथ मैं शेयर करूँगी फुल डे, कैसे मैं सुबह उठ के कैसे दिन भर में अपनी पढ़ाई और फिलहाल घर का काम कैसे मैनेज कर पाती हूँ और कितने घंटे पढ़ पाती हूँ दिन में जब भी स्कूल खुल जाता है। तो, तो फिलहाल इधर मैं लगी हुई हूँ खाना बनाने में, जो इसके बाद खाना पीना बना लूँगी, बच्चों का टिफ़िन वगैरह सब पैक करूँगी और फिर बच्चों को नहलाना धुलाना रेडी करना ये सब भी रहता है, जो मैं शूट नहीं करती हूँ क्योंकि उसमें भी टाइम जाता है। सब कुछ मतलब बहुत फास्ट फास्ट सुबह करना होता है। जिसके बड़े बच्चे हैं उनके लिए ज़्यादा बनाना पड़ता है, उनको बहुत और ज़्यादा टाइम लगता होगा। मेरा तो फिलहाल छोटे हैं तो थोड़ा सा ही बनाना रहता है और मैं अकेली हूँ तो और थोड़ा सा ये जल्दी जल्दी बन भी जाता है और जल्दी से रेडी हो जाता है। तो फिलहाल इधर फाइनली सब कुछ रेडी हो चुका है, मैं किचन वगैरह सब कुछ क्लीन कर चुकी। अब उसके बाद मैं चलूँगी बच्चों को जगाऊँगी, क्योंकि बच्चों को जगाई नहीं हूँ, मतलब जगाने से पहले मैं सब रेडी कर लेती हूँ। कभी कभी होता है बेटी जग के आ जाती है, तो फिलहाल अभी सो ही रहे हैं सब और मतलब आदत बन गया बच्चों का अभी लेट तक सोने का। बेटी तो मेरी ऐसे ही जग जाती है, लेकिन आज स्कूल है ना तो वो जानबूझ के सो ही रही है अभी तक, क्योंकि रात को बोली थी मैं सुबह ज़्यादा सोऊंगी, तो वो फिलहाल वही अपना टारगेट फॉलो कर रही है। तो मैं चलती हूँ जगाऊँगी। फिलहाल अब बाहर का मौसम कुछ ऐसा है जो फिलहाल धूप स्टार्ट हो गया है, जब भी स्कूल खुल जाता है ना बहुत गर्मी पड़ने लगता है, पता नहीं क्यों, क्योंकि बच्चों को लेके आना जाना रहता है, बहुत धूप लगता है। तो इधर मैं चलती हूँ जगाऊंगी, क्योंकि सो रहे हैं सब एकदम गहरी नींद में। जब भी बच्चे गहरी नींद में सोते हैं ना तो मन नहीं करता है कि जगाओ, बहुत मतलब मासूम लगते हैं सब। तो इधर वो मेरा बेटा चिल्लाने लगा उठ के, नहीं मैं नहीं जाऊँगा, जबकि मैं उसको जगा भी नहीं रही हूँ, मैं तो इसको जगा रही हूँ अपनी बेटी को। इसको तो नौ मतलब बेटा को नौ बजे जाना है, इसको सात बजे जाना है, तो इसको जगाऊंगी ना, लेकिन उसको टेंशन है कि मुझे स्कूल जाना है, तो वो अपना रोना गाना शुरू कर दिया, क्योंकि उसको जल्दी स्कूल जाने में इंटरेस्ट नहीं है। पढ़ाई जब भी करता है रो रो के पढ़ाई करता है, ऐसा करता है।
फिलहाल बेटी थोड़ा बहुत मुँह बनाई लेकिन उठ गई, अपना खुशी खुशी उठ जाती है, कोई भी काम बोल तो फटाक से करती है। तो अब इधर ये चल दी मेरी बेटी, अब इसको मैं नहलाऊंगी धुलाऊंगी, ब्रश वगैरह दूध वूध सब कुछ मतलब पी खा लेती है, खाती पीती नहीं है, सॉरी <laughs> नहीं पीती है दूध, क्योंकि जब स्कूल खुल जाता है बोलेगी मेरा पेट दुख रहा है दूध पीने से, तो मैं दूध पीना इसको छोड़ देती हूँ। कभी कभी होता है थोड़ा सा पी लेती है, नहीं तो ऐसे ही भूखे चली जाती है, जो मेरे को बहुत बेकार लगता है, लेकिन क्या करूँ, खाती ही नहीं है, बोलती है पेट दर्द करता है। तो इधर मैं टिफ़िन अपना पैक करने आ गई बच्चों का। तो फिलहाल सबसे पहले आप लोग कैसे हैं, आशा करते हैं अच्छे होंगे और आप लोग की पढ़ाई अच्छी चल रही होगी, मन लगा कर ही रहे होंगे। और फिलहाल हमारी भी पढ़ाई चल रही है, बस चल रही है, एग्जाम ही बताएगा क्या है, किस लेवल की पढ़ाई है। फिलहाल एकदम कोशिश तो कर रही हूँ कि पढ़ाई अच्छे से हो जाए, अच्छा स्कोर करूँ, लेकिन स्कोर का क्या ही बताऊँ, मतलब जैसे आप लोग का आ रहा है ना वैसा ही मेरा भी है, मैं भी वही आलूँ, पता नहीं क्यों ऐसा हो रहा है। जब भी मतलब ऐसा ग्रेड अप से लगाओ ना तो मेरा अच्छा स्कोर आ रहा है, जो मैं आप लोग को पहले भी बताई, और टेक्स्ट बुक से लगाओ ना तो अच्छा नहीं आ रहा है, पता नहीं क्यों, ये समझ में नहीं आ रहा है। और फिलहाल इतना ही स्कोर आ रहा है मेरा, बस पासिंग आ रहा है। जो अभी ये हाल है तो एग्जाम में क्या होगा, बस वही सोच सोच के टेंशन है। जो फिलहाल अभी ये हाल है तो एग्जाम में क्या होगा वो तो एग्जाम के दिन ही पता चलेगा। और रही बात टाइम मैनेजमेंट की, वो हो जा रहा है मेरे से, टाइम मैनेज तो हो जा रहा है, मैं कर पा रही हूँ, लेकिन स्कोर नहीं आ रहा है अच्छा है, जो समझ में नहीं आ रहा है मैं क्या करूँ। और मैथ का फ़िलहाल तो अभी प्रैक्टिस ही कर रही हूँ, मैथ मैथ ही है जो उतना अच्छे से सॉल्व नहीं हो पा रहा है मेरे से, जो बहुत दिक्कत कर रहा है, उसमें बहुत कम नंबर बन रहे हैं, बाकी तो सब ठीक ठाक चल रहा है, उसी में कम से कम बीस से पार आते तो अच्छा स्कोर कर जाती। तो बस यही चल रहा है, कम ही आ रहा है बीस से, बाई चांस कभी कभी हो रहा है कि मतलब क्रॉस जा रहा है, तो कभी कभी होने से तो नहीं होता है ना। ये मैं आप लोग को एकदम ऑनेस्ट बताती हूँ, सीरियसली अपना जो मेरे साथ होता है वही बताती हूँ, झूठ नहीं बोलती हूँ, क्योंकि झूठ बोल के क्या ही मिलेगा, जब भी अपना रिजल्ट आएगा खुद ही पता चलेगा। फिलहाल तैयारी तो अपनी कोशिश करती हूँ कि अच्छे से कर रही हूँ, अच्छे से मतलब नंबर लाऊँ, लेकिन अब तो वक्त बताएगा। फिलहाल आप लोग की तैयारी कैसी चल रही है ज़रूर बताइएगा। और फिलहाल आप लोग कमेंट भी कर रहे हैं कि हाँ इतना ही नंबर आ रहा है, सबको सबको टेंशन है, ये तो है एग्जाम है तो टेंशन है, और वैकेंसी इस बार इतना भर भर के आ रही है कि क्या ही कर सकते हैं, जब ही नहीं निकलेगा क्या होगा क्या पता, ये अलग ही टेंशन है। फिलहाल बस चल रही है अपनी पढ़ाई और ऐसे ही चलना है, टेंशन को हटाना है दूर, क्योंकि कोशिश है कि अच्छा कर जाऊं। तो फिलहाल आप लोग भी अच्छा से करिए, अच्छे से पढ़ाई करिए। अभी थोड़ा दस दिन मान लीजिए दस दिन है ही, और फिलहाल एडमिट कार्ड आ चुके हैं, तो सब जहाँ डाले थे मेरे हिसाब से वहीं आया होगा, अगर किसी का चेंज है तो ज़रूर बताइएगा। फिलहाल मेरा तो जहाँ डाली हूँ वहीं आया है, अब बस एग्जाम की तैयारी करना है, लेकिन कौन से स्कूल पर है, कौन सा मतलब जगह है ये अभी कुछ पता नहीं है, बस स्टेट पता चल चल चुका है कि इस स्टेट में है, तो थोड़ा तसल्ली है चलो यहीं पर रहो आराम से दे लो। तो फिलहाल मेरा तो यही है, बस अपनी तैयारी जारी है कि इस बार अच्छा करूँ। तो फ़िलहाल ये सब सुबह से देख रहे होंगे कि मैं बच्चों को लेके गई, छोड़ के आई, टिफ़िन वगैरह सब कुछ बच्चों को नाश्ता पानी करा के, और फिर आई नहा वहा के फ्री हो गई। उसके बाद घी निकाल रही हूँ क्योंकि घी ख़त्म हो चुके हैं। जब भी ख़त्म हो जाता है मैं मलाई आजकल इकट्ठा कर रही हूँ घी, और घर पे ही बना रही हूँ, आजकल कैंटीन से नहीं ला रही हूँ, क्योंकि जब भी घर पे हो जा रहा है तो क्या ही मतलब है। आजकल फुल क्रीम ला के कर रही हूँ, नहीं तो ऐसे नॉर्मल लाती हूँ। तो अपना चल जा रहा है। और इधर घी के लिए मलाई रेडी हो चुका है। अब चलती हूँ इसमें एकदम ठंडा पानी डालूँगी, जो इसको मिक्स करते करते अच्छा सा मक्खन निकलता है, तो ठंडा पानी डालने से और अच्छे से निकल जाता है। अगर गर्म पानी डालो तो पिघल जाएगा, नॉर्मल डालो तो, इसलिए एकदम चिल्ल ठंडा डालती हूँ।
फिर इधर बात जो देख सकते हैं मक्खन एकदम पूरा रेडी हो जित ये ऑलरेडी बस मलाई ही है तो सारे के सारे वो निकल ही जाते हैं। तो इधर फाइनली मलाई निकल चुकी है। अब मैं इसको घी बनाना स्टार्ट कर ली। जो ये सब भी काम होते हैं, ऐसा नहीं बस पढ़ाई करो, बहुत टाइम चेंज हो जाता है। जो अभी स्कूल खुल गया ना तो मेरा रूटीन यही है, देख सकते हैं। अब फास्ट फास्ट बच्चों को छोड़ के आई, अब फटाक से लग गई कामों में घर के, जो घर का साफ़ सफाई झाड़ू पोछा वगैरह करी, अपना नहाना वहाना, फिर घी निकाली। उसके बाद फिर से मैं अब लग जाऊंगी पढ़ाई में, जो देखती हूँ कितना देर तक कर पाती हूँ। बहुत सारे काम होते हैं, अभी थोड़ा बहुत खाना पीना भी बनाना है मेरे को अपने लिए खाने को, और बच्चे आएंगे उनके लंच के लिए। तो ऐसे ही छोटा छोटा टुकड़ा मिलता है अपने पढ़ाई के लिए, ऐसे ही मैनेज करती हूँ। फिलहाल अपनी पढ़ाई से पहले ना बच्चों की पढ़ाई का ध्यान देना है, क्योंकि अपनी जो है निकल चुकी है, अभी हम दोबारा से कर रहे हैं। और बच्चों की है कि एकदम ग्रोइंग एज है, ग्रोइंग स्टार्टिंग पढ़ाई की है। और आप लोग CTET का पढ़ रहे हैं तो पता ही है कि छः साल में एकदम नाइन्टी परसेंट ब्रेन विकसित हो ही जाता है। तो बच्चों को विशेष ध्यान देना है। तो फिलहाल मैं वही करती हूँ कि इस एज में जितना सिखा लो ना उतना अच्छा है। तो फिलहाल मैं सिखाने की पूरी कोशिश करती हूँ। जो अपना है कि हमें ज़बरदस्ती सीखना पड़ता है, बच्चों को है कि बस अपने ऑटोमेटिक उनको बताना है वो सीख जाएंगे, क्योंकि ये अर्जन है, अर्जित कर लेते हैं इन्वायरमेंट के हिसाब से। तो बस ऐसा ही चल रहा है। और फिलहाल देख सकते हैं मैं बच्चों को लेने भी गई, लेके बेटा को मैं पार्क में बैठी हूँ। अभी बेटी की छुट्टी होगी, फिर उसको लेके फिर मैं घर आऊँगी, जो एक डेढ़ घंटे करीब इधर बैठना पड़ता है। अगर बच्चों को, मेरे बेटा को घर लेके आओ फिर जाओ, मेरे को डबल ट्रिपल पड़ जाता है और बेटा भी थक जाता है, इसलिए फिर उधर ही मैं रुक जाती हूँ। और इधर फाइनली बेटे घर आ चुके हैं, बच्चे जो आ रहे हैं रास्ते में आइसक्रीम वाइसक्रीम खाते आते हैं, क्योंकि जब भी बच्चे आते हैं एकदम थक जाते हैं, बहुत धूप लगता है तो परेशान हो जाते हैं, मम्मा ये दिलाओ वो दिलाओ, तो ऐसे दिलाते लेते फाइनली घर पहुंच चुके हैं। और घर पहुंचने के बाद बच्चे चेंज करे, खाना खाए, उसके बाद बोल रहे हैं हमें खेलना है, सोना नहीं है, तो बस लग गए हैं इसी में। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में, आज के लिए बस इतना ही। कैसा लगा कमेंट करके बताइए, पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, चैनल पहली बार आते हैं तो जरूर सब्सक्राइब करिएगा। और कोई भी क्वेश्चन क्वेरी मेरे लिए सजेशन टिप्स होगा तो कमेंट बॉक्स में लिखते रहिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक ले bye bye, thanks for watching, like share subscribe.